नमस्कार आप सभी लोगों को एक बार फिर स्वागत है मेरे इस चैनल पर तो आज हम फिर इस बात करेंगे पीएफेमस में एक बार मैं बता ही चुका हूं लेकिन हाँ डीपली मैंने कॉंसेट क्लियर करने लिए इसको इस बार ये वीडियो बनाया है और होप और आशा यही क आपके गले में एक हड़ी का काम कर रहा होगा तो इस हड़ी को निगलने के लिए हम लोग सब साथ में प्रियाश करेंगे कि हम लोग इसको कैसे कर सकते हैं और हमें इसको करने के लिए क्या-क्या प्रियाश करना चाहिए तो थोड़ा संक्षेप में इसमें पहले जाओंग मुझा की प्यृस्मारा इसको नाम जो इसका नाम दिया गिया है पी इफएमेस का इसका आच इसका जो नाम दिया इसका नाम पॉबलिक फाइनेंस मनेज्मिन्ट सिर्टम् तो इससे हमने सारी मि rév seemingly का म् है और finance संबंदी काम यह अध्यापक वर्ग के लिए इसको निरधारित कि आएगे कि इससे अध्यापक वर्ग अपने सारे finance संबंदी काम करेगा तो इसमें तीन लेवल हैं तो तीन लेवलों को अलग-अलग describe मैं करूँगा यहाँ पर कोशिश करूँगा कि यह तीनों लेवल आपके समझ में आपाएं और शायद इसको अच्छी तरीके से समझ पाएं तो तीनों लेवलों को मैं बताने के लिए मैं इसमें आपको कोशिश कर रहा हूं अभी मौकिक बता रहा हूं फिर इसमें शायद है जो होगा वो होगा विद्याले के head के पास admin level और approval level दो level जो होंगे यह विद्याले के head के पास होंगे और विद्याले के ंबाद कारिवी करेगा वही इस पे अपने number डालेगा उनी की email ID उनी के नाम पर यह admin और head level program यह को तो तीसरा जो इसमें दूसरा जो नाम आता है डाटा operator यह हम operator level पर जो काम करना है operator level काम यह होग है कि operator level से हम लोग बनाएंगे उस lucky जब हम पूरा create करेंगे और इस Guru आगे को डालेंगे प्रस्तावित बिल को जब हम आगे को finance के लिए डालेंगी तो तो वो हमारा बिल हमें किस लेवल पर मिलेगा एक एप्रूवल लेवल पर मिलेगा और एप्रूवल लेवल पर जब वो बिल मिलता है हमको तो हम उस बिल को तब उहां पर से एप्रूव करेंगे देन उसके बाद जो बिल जनरेट होगा इस साइड से उस उस बिल को हम क्या करे के माध्यम से साइन होंगे उसमें और जब हम दोनों कौपी वापस आती है उस कौपी को हम अपने वेंडर को देंगे और वेंडर वही हमारा जैसे यह हम चेक देते थे अब उस बिल की कॉपी देदेंगे और बिल की कॉपी जब शुको देंगे तो हम यह समझ लेंगे कि हमारा जो प्रस्थाविद बिल है वह बेंडर के खाते में चले गया है तो अब दूसरी चीज इसमें यह देख रही है सबसे पहले जब हम इसमें आइडी बनाते हैं एप्रूवल लेवल पे तो हमने ध्यान क्या देना है एप्रूवल लेवल पे शुरू में जो आइडी बन रही है जो हमारे यहां पर से आ रही है ब्लॉक के माधियम से जैसे आई है एक्जामपल दे रहा हूं मैं अंडर्सकोर जीपीएस फलाने स्कूल का नाम तो उस 紹 copyright इस्कूल के नाम में एक हमें डिफॉल्ट पाशवल्ट मिला हूँ है वह डिफॉल्ट पास्वर्ट जैसे हमारे ब्लॉक का है, इडinya at the rate 12312345 12312312 जो भी वो पासवर्ट मिला हुआ है उस पासवर्ट को जब हम अपनी साइट पे डालते हैं साइट में डालने के पश्चार क्या वो हमको क्या कि confirmation देता है कि current password को आपको डालना है और एक new password उसमें generate करना है current password कौन सा है इसमें आपको conflict नहीं होना है current password हमारा कौन सा है जो हमने idea 1234 डाला है वो डालने के बाद हम एक नया password बना लेंगे नया password बनाने के लिए मैंने जो सीखा है जो मैं आपको बता रहा हूं नया password कुछ इस तरीके से बनाएंगे जैसे आपका नाम मालिया मेरा नाम आशीश है तो मैंने नया password बनाया मैं सबसे पहले हमने आशीश के ए को capital कर लिया बाकी spelling रखी small shish at the rate मालिया at the rate का निशान कोई भी special character रखना है तो सबसे अच्छा special character at the rate है और उससे अच्छा भी आप रोको लखते हैं hashtag रखते हैं has रखते हैं percent का निशान रखते हैं यह special character है तो इन special character को आप रखने के बाद एक date of year डाल देंगे जैसे की नमबर डाल देंगे जैसे की 123 या 1234 या 2031 ऐसे करके एक नमबर का से आप password बना लेंगे इस password को दो बार इंटर करने के बाद जब दुबारा इंटर करेंगे तो वह एक third question पुछेगा कि एक हिंट question आप इसमें बनाइए हिंट question उसमें यह पुछा यह है कि आपकी जिगा पर आपका जन्मिस्थान है या कौन सी बुक आपको बहुत अच्छी लगती है या कौन सा विद्याल है आ पासवेट भूलते हैं तो यही सब नेट वापसम को receive करवाएगा तो अब तीसरा काम क्या करेंगे हम इसमें जाने के पश्चाथ हमने क्या किया था कि हम इसमें इंटर करने के पासवेट हम बने बना लिया तो हम इसमें इंटर करने के पश्चाथ हमने सबसे पहले प्रुफाइल में जाने के पस्चात हमने उसमें अपनी डेजिगनेशन अपना नाम अपनी email id जो हमें ब्लॉक से मिली है वो email id हटा कर उसमें अध्यापक अपनी email id बनाए उस email को उसमें इंटर करे अध्यापक अपना इक नमबर इंटर करे उस नंबर को जेके फोन नंबर क्या है तो फोन नंबर अभी चलते नहीं है फोन नंबर में कोई कंफ्लिक्ट नहीं होना है फोन नंबर में ही है आप अपना मोबाइल नंबर इंटर कर लिए और मोबाइल नंबर में अपना मोबाइल नमब रिंटेगर दोनुन नमबर सेम हो सकते हैं दोनून नमबर जब सेम हो जाते हैं उसके बाद लास्ट में कुश्चन र P 1 इसको लास्ट में कीुश्चन आता है, अपडेटम तो वहाँ पर हमने update कर लेना है यह हमारी ID को हमने stable कर दिया तो इतना करने के बाद आगी की process में अपने system में आपको बताऊंगा कि मैंने system में कैसे काम करा है और मैं इस system में क्या-क्या बारिकिया मैं चाहा रहा हूँ कि आप लोग इस बारिकियों को note करें और इस बारिकियों वो मैं आपको एक अपने घर पे डेमो करके आपको बता रहा हूँ, जिससे आपको सहायता मिलेगी, जिससे आप इस चीज को निर्मान कर पाऊँगे, आगे इसमें चलने के लिए, आपको मैं अपने ले चलता हूँ, अपने सिस्टम पर, तो आपको अब इसमें अपने सिस्टम पर मैं दिखाई दे रहा हूँगा, और ये सिस्टम में मैं जब आऊँगा, तो इस सिस्टम में आने के पश्चाथ, मैं क्या कर लूँगा, कि इस सिस्टम में आने के पश्चाथ, मैं इस साइट को खोलूँगा, साइड को किसी भी ब्राउजर को दोज़ स्कते है तो इसमें जाएंगे अपनी साइड निकले तो इसमें के सब्सक्राइब ऄिर पासड में द्यूद ऑफ़ लंगे वह बिद्याले का नाम है जीपी स सन सन अब इसके जो mdm underscore gps यह किसकी पासवर्ड है मैंने आपको पहले बताया है यह admin level का password है इस admin level को खोलने के लिए हमने एक password making कर दिये इसमें तो वो तो मैं आपको दिखानी पाऊँगा लेकिन हाँ जो मैंने password बनाया है उसके बाद इसमें आगे हम क्या-क्या करना है उसकी जानकरी हम लेते हैं यह देखी तो यह अब खुल गया MDM GPS Sun तो यह खुलने के पच्चाथ हमने क्या किया यह जब खुला इसके पच्चाथ हम आगे जाएंगे हमने क्या क्या प्रोफाइल में गए इसको एडिट कर लेना है सबसे पहला काम यही करना है कि हमने इस ID को यहाँ पर एडिट कर लेना है एडिट करने के लिए हम इसमें first name डाल देंगे, email डाल देंगे, अपना mobile number डाल देंगे और update कर देंगे अभी अपडेट नहीं बताएगा क्योंकि यह center की side है, रात को यह चलती नहीं है ठीक है, इतना कर लिया, इसके करने के पश्चाद, अब जब यह update हो जाती है आपको दिन के 10 बजे इसमें सुगू काम करना है, शाम के 4 बजे तक इस side में काम कर लेना है उसके बाद इसमें काम नहीं करना है, center की side है, state की side नहीं है center में जो holidays होंगे, world holidays, यहां भी माने जाएंगे और यहां पर वो side बंद रहेंगी, Saturday, Sunday को काम नहीं करना है, update की इस्तिती में यह side होती है third काम हमने करना है, मैंने आपको बताया था, कि इसमें पहला काम है, drawing limit चेंज करना कि आपने drawing limit कैसे चेक करनी है, आपने drawing limit चेक करने के लिए यह भी खुलनी रहा है तो SMC, यहां पर क्या आना है, यह जो hierarchy level है, इस level में आपने बढ़ना है SMC, SMDC, फिर इसके बाद नीचे आएगा state, इसके बाद आएगा state में आप उत्राखंड slack करेंगे फिर इसके नीचे आएगा district, district में आप पिथाओगर सर्च करेंगे और search बटन को दबादेंगे तो आपकी एक drawing limit, जो bank के दोरा निर्थारित की गई है, वो आपकी खुल जाएगी ठीक है, अब इसको इतना check करने के बाद, हमने क्या करना है, सीधे bank में जाना है bank level पे जाना है, bank level पे आने की पश्चाद हमने इस bank level पे आना है, इस bank level पे आने के पश्चाद हमने क्या करना है account activation e-payment, इसको इसको खोलना है, और यहाँ पर भी हमने account के लिए क्या करना है, UK 207 हमारी scheme है, इस scheme को लेना है, और search कर लेना है, account को हमने, उहाँ पर हमारी पर search करने के पश्चाद account खुल जाएगा, उस account को tick करना है, उसको हमने tick करने के पश्चाद यहाँ पर account e-payment में ready करना है, print advice के लिए, account e-payment print advice, digital signature एक और आ रहा होगा, उसमें नहीं जाना है, account e-payment आएगा, उसको हमने click करके कर लेना है, तो यह account हमारा e-payment के लिए होगी है, अब हम आते हैं master level पर, master level में आने के पच्चाद हमने add new करना है, select में जाने के बाद हमने कौन सा master बनाना है, क्योंकि अभी मैं आपको इसमें दिखाने नहीं पाँगा कि मैं कौन सा master पर बात कर रहा हूं, क्योंकि side बंद है, तो मैं इसमें जादा बता नहीं पाँगा, लेकिन हाँ, जब हमने master पर आना है, तो master पर तीन level खुलेंगे, तो पहला level हमारा जो काम होगा data operator पर होगा, data operator को यहाँ पर select कर लेना है, उसके बाद हमने first name, जो हमारे operator का होगा, वो हमने लिखना है, जैसे मेरे सायक का नाम मनोज है, तो मैंने मनोज लिख दिया, last name हमारा महता हो गया, email address हम उसका डालेंगे, phone number अगर यद्धपी उसके वो ऐसी स्थान पर है कि कारिशेतर उसका ऐसा है कि वो इस विद्ध्याले में के आसपास रहता है, और हम पर signal नहीं आ पाते हैं, तो यद्ध पर हम बात कर रहे हैं, last column, अब login ID में क्या करना है आपको, login ID में काम करने के लिए हमने, इसका एक simple login ID है, वो इस तरीके से बनानी है, कि हमने यहाँ पर लिखना है, जैसे मैंने यहाँ पर लिख दिया, operator की बात कर रहे हैं, हमने बात कर ली, मनोज, महता, email ID हमने डाल दी, MNOG, MESTA78, at the rate, 2020, ठीक है, phone number हमारा उसका डाल दिया, 282, यह number डाल दिया, हमने, कोई भी phone number, suppose है, हमने फिर number डाल दिया, कोई भी, number डालने के बच्चा, अब हमने यहाँ पर बात करने, login ID, login ID को चला देखेंगे, login ID पर हमने लिखना है, operator level पर काम कर रहे हैं, तो हमने D capital रखना है, ओक operator लखना है, यह DO की पहचान करेगा हमारा, कि हम operator level पर काम कर रहे हैं, आप यहाँ पर कोई भी विद्ध्याले का नाम डाल दीजिए, जो हमारा विद्ध्याले का नाम है, जैसे हम बात कर रहे हैं, sun की, तो हमने sun डाल दिया, operator level की जो आईडी है, one two three कर दी, इसको हम update कर देंगे, submit कर देंगे, तो यह update हो जाएगी, update होने के बच्चार आपके phone पे यह दुबारा, एक password भीजीगी, उस password पे हम, उसको खोल के हम देखेंगे, कि हम कैसा गाम कर रहा है, तो फिर हमने क्या करा, log out, जब हम इसको यहाँ पर submit करेंगे, तो यह आपर से हमने log out में जाना है, दुबारा, हम log out में कहें, अब हमारे क्या, हमने ID डाली थी, वहाँ पर, D, O, S, A, Sun, ठीक है, तो D, O, Sun, यह हमने ID डाली थी, तो अब हमने क्या कर रहा है, इसका password बना दिया है, मैंने तो, आप लोगों को क्या होगा, एक mail पर password आएगा, mail पर password नहीं आ रहा है, किसी वज़े से रुख जा रहा है, तो आप forget password कर लेंगे, forget password में क्या होगा, उस इस्तिती में आप जाएंगे, तो आपने D, O, Sun, 1, 2, 3 रखना है, उसके बाद capture इंटर करना है, capture के बाद यह आपके mobile में message देदेगा, उस mobile में message को आपको OTP आएगी, उस O जैसे हम उस password को enter करते हैं, यह देखे, यह जो उनके सायक है, उनका नाम यहाँ पर पड़ा हुआ है, सरीता खरकवाल, ठीक है, अब इस सरीता खरकवाल के इस master में जाके, इस detail में जाके, इनकी profile हम चेक करते हैं, क्या किया था हमने, उनका नाम डाला था, नमबर डाला था, उनकी एक email ID डाल ली थी, तो इस email ID को हमने जब आगे process किया, तो हमें यह चीजें मिल गई, अब इसको हम दुबारा logout करते हैं, अब हम अपनी पुरानी site पे फिर दुबारा जाते हैं, ऐसी हम operator level पे बात करेंगे, अब operator level के लिए हमने क्या करना है, दुबारा हमने अपनी पुरानी site, mdm underscore gpsson, और फिर हमने इसमें password डालना है, अपना password जो हमने बना चुके हैं, यह देखें, अब दुबारा हम अपनी पुरानी site पे आ गए, admin वाली site पे, फिर हमने अभी operator बना लिया, फिर हम master में जाएंगे, फिर user में आएंगे, add in you में आएंगे, अब हमने दुबारा यहाँ पर भी अपनी operator select किया था, अब हम किसको select करेंगे, approval को select करेंगे, data operator के बाद हम approval में चल जाएंगे, approval में जैसे मेरा नाम में head हूं, तो मेरा नाम फिर मेरा फोन नमबर आ जाएगा मेरा फोन नमबर इसी नमबर को हम कॉपी कर लेंगे इसको भी यहाँ पर पेस कर दी है कॉपी करने की बच्च अब क्या करना है अब हमने वहाँ पर डी ओ लिखा था यहाँ पर हम लिखेंगे दी ए फिर विद्ध्याले का नाम यह आईडी बन गई इस आईडी को हम सब्मिट कर देंगे सब्मिट में अभी नहीं कर पाऊंगा क्यों नहीं कर पाऊंगा कि यह पहला रिजन दूसरा रिजन के है कि साइड अभी पांच बसी के बाद में अप्टेट कर रहा हूं तो यह करनी है कैसे हमने इसमें डी एडमिन से सॉरी सॉरी एडमिन लेवल से हमने दो पासवर्ट में करनी है एक तो हमने कहां जाना है डाटा ओपरेटर की को पासवर्ट में करनी है सबसे पहले हमने क्या करना है मैं मुख्य बिंदू फिर दुबारा धोरा रहा हूं सबसे पहले ह हमने admin की ID को हमने stable करना है उसके लिए हमने profile में अपने admin level और head approval level के दोनु पासवर्ड और email जो होंगे वो head के होंगे और head ही इसको आगे अपने बढ़ाएगा तो इसलिए दोनु email जो उसका email है जो उसका phone number है वो head अपना यहाँ पर भर ले अड्मिन लेवल पर ही और admin लेवल पर जब हम यह भरने के पच्चाथ हम bank में जाएंगे उसको update कर लेंगे ID को update करने के पच्चाथ हम क्या करेंगे अब bank में बैंक में जाएंगे बैंक में जाने के बाद हमने अपने खादे को क्या करना है activation for e-payment में लेना है activation e-payment में लेने के पस्चाद हम क्या करेंगे उसमें दो option आएंगे हमाँ पर digital और print advice तो हमने क्या करना है किसमें अपने खाते को activate कर लेना है अपना खाता मिला लेना है number मिलाने नहीं हमने उसको print advice मिलेके activate कर लेना है थर्ड हमारा काम होगा, फर्स मास्टर में जाना है, जो यह फर्स मास्टर है, इसमें जाएंगे, इसमें जाने के बाद हमने ट्रॉइंग लिमिट को हमने खोल लेना है, ट्रॉइंग लिमिट पर हमारे पास पहला लेवल आएगा, स्कीम का, स्कीम हमारी है, UK 207, और उस स्कीम के बाद हमारा सेकंड लेवल आएगा हरार्सी लेवल उस हरार्सी लेवल में आप भर देंगे SMC SMDC last column last वाली जो उसमें column होगा उसको ले लेगे third हमने जाना है किस काम में जाना है third हमने जाना है state पे उत्राखंड फिर हमारा district पिखोरागर block bin इतने करने हमने इसको search कर लेना है तो यह हमारी drawing limit पता देगा जो हमारे खाते में पैसा आया उसको हमने रख लेना है फिर third काम हमने करना है जब इतना सब कुछ कर लिया तब हमने second master में आना है second master में हमने दो user बनाने है पहला user बनाना है operator दूसरा user बनाना है approval तो operator level पर जब हम काम करते हैं तो हमने add new में जाना है operator बनाना है select करके add new में जाना है दुबारा approval बनाना है approval और operator बनाने के दोनु तरीके मैंने आपको यह पर बता दिये हैं ध्यान रखने की बाते यह हैं अगर कोई स्थिति में password operator लेवल पर हमारे इस हाइक का password नहीं मिल पा रहा है हमको OTP नहीं आ पा रही है तो आप क्या करेंगे उसका mobile number की जगा अपने mobile number इंटर कर लीजे वहाँ पर आपको password OTP में जाके OTP ले लीजे और आप एक अच्छा हमाँ पर password making कर लीजे थर्ड अकाम क्या करना है approval लेवल पर आना है approval लेवल पर आने की पस्चाद भी हमने अपने head की detail सारी इंटर करनी है email id इंटर करनी है phone number mobile number दून एक ही हो सकते हैं इसमें conflict नहीं होना है थर्ड हमने बात करनी है login id login id में मैंने तरीके बता है operator लेवल की बना रहे है तो DO करके बनाईए विद्याले का नाम और approval लेवल पर बना रहे हैं तो DA करके बनाईए विद्याले का नाम जब इसको हम submit कर लेंगे यह password हमारे पास आ जाएंगे एक password हम making कर चुके हैं तो हमारे तीनों लेवल create हो जाएंगे कौन कौन से level create होंगे पहला level हमारा admin में अपने id इस्टिबल करनी है दूसरा level हमारा operator में अपने हमने साय की id बना लेनी है जिस और जिस विद्याले जो विद्याले एकल है नियमनु साय वह अपने smc के इसमें भी इसको ले सकता है smc का जो अध्यक्षय उसका नाम ले सकता है operator level पे और नहीं तो वह अपना detail बनके भी काम कर सकता है और approval level पे भी आप अपना detail डालोगे head वाले कॉलम पे जो एकल विद्याले है वैसे आपको नौंस के अनुसार smc को लेना चाहिए आप थर्ड इसमें जो हम जानकारी देंगे जब हमने operator level और आज हमने discuss कर लिया है इसको approval level अब हम discuss करेंगे इसमें कि कैसे bill बनाना है कैसे vendor खोजना है कैसे इसमें vendor की हमने unique ID से vendor को संदाता है और सुनना अच्छा लगता है इन चीजों को discuss करना अच्छा लगता है तो मैं यह आशा करता हूं कि आप इस चैनल को सब्क्राइब करेंगे आगे भी इस चैनल को बढ़ाएंगे हमारे और अध्यापक वर्ग हैं इसी ब्लॉक के नहीं अन्यत्र अध्यापक वर सहाइता कर पाऊंगा और होब करता हूं यह सब चीजें आपको पसंद आईएंगी धन्यवाद और इस चैनल को सब्क्राइब जरू करिए